भक्तों, यदि आप अपने बहन के पति को अपने वश में करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका जीजा आपके वश में रहे, आपकी बहन को ना डांटे, ना मारे, ना कुछ कहे। कई बार ऐसा होता है प्यारे भक्तों, हम किसी जगह शादी तो कर देते हैं, पहले पहले वो अच्छे तरीके से पेश आता है, परंतु कुछ समय बीतने के पश्चात वह अजीब तरह की हरकतें करता है, डांटता है, बोलता है, आप ना चाहते हुए कुछ कर नहीं पाते हैं। तो भक्तों, यह मैं टोटका आपके लिए लेकर आया हूँ। आप चाहते हैं अपने बहन की जीवन को खुशी-खुशी में भरना, आप चाहते हैं कि वह खुशी-खुशी रहे और उसको किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो, तो आप इस टोटके को अवश्य करें। यह टोटका करते ही आप अपने बहन के पति को आसानी से अपने वश में कर लेंगे, क्योंकि यह टोटका इतना प्रचंड और शक्तिशाली और आजमाया हुआ टोटका है प्यारे भक्तों। बस इस टोटके को हमारे बताए अनुसार आप कर लें। तो कैसे करना है प्यारे भक्तों इस टोटके को, यह विधि जान लेते हैं। सबसे पहले आपने छह दाने चावल के लेने हैं, उसको सिंदूर में इस प्रकार से मिला देना है, इसके अंदर ढक देना है। मैंने दिखा रहा हूँ बट आपने ढक देना है और इस प्रकार से आकृति बना लेनी है। बनाने के पश्चात क्या करना है, पहले आपने बहन के पति का नाम, फिर बहन का नाम, फिर बहन के पति का नाम, सॉरी बहन के पति का नाम, फिर बहन का नाम, इस प्रकार से बनाने के पश्चात आपने तीनों बीच लाइन में प्लस का साइन बनाना है। बनाने के पश्चात आपने क्या करना है, इस मंत्र को जपते हुए आपने चार बार लिखना है थ्री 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 थ्री। यह करने के पश्चात आपने इस प्रकार से एक चावल को सबसे पहले बीच वाले हिस्से में रख देना, इस बार सिंदूर की सहायता से। करने के पश्चात आपको मैं एक मंत्र दे रहा हूं, मंत्र को ध्यान से भक्तों सिर्फ और सिर्फ तीन बार उच्चारण करना है। ध्यान से सुनिएगा। ओम मम भस्कराय मम अक्षणाय मम स्वाहा। इस मंत्र का तीन बार उच्चारण करने के पश्चात आपने फिर दूसरे चावल को दूसरे प्लस पे रखना है, फिर तीसरे चावल को तीसरे प्लस पे रखना है और इसके पश्चात आपने इसको किसी चलते हुए पानी में, जैसे पानी नदी होती है वहां पे जैसे चल रहा होता है, वहां जाके आपने दोनों हाथ जोड़कर आंख बंद करके इसको तैरा देना है और वापस मुड़ के चले आना है। ध्यान रहे, आपने वापस मुड़कर नहीं देखना है, तभी आपका कार्य सफल होगा। भक्तों, यह कार्य आपको लगातार तीन दिन तक करना है। तीन दिन तक यह कार्य करते ही आप देखेंगे आपके बहन के पति के स्वभाव में चेंजेस आने लगेंगी। वह उनको ना मारेगा ना डांटेगा, प्यार से रहने लगेगा। इसकी गारंटी है, क्योंकि यह एक आजमाया हुआ टोटका है प्यारे भक्तों। भक्तों, यदि यह कार्य आपसे नहीं होता है तो निसंकोच होकर आप हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और यह कार्य आप हमसे भी करवा सकते हैं। सौ परसेंट आपका कार्य करके दिया जाएगा। जय माता दी प्यारे भक्तों।